मेरे को लग गया कि भाई बड़े मियाँ छोटे मियाँ तो और गणपत तो भगवान है, ये तो पता नहीं क्या ही है। मैं जो भी बोलूँगा ना सच के सिवा भाई कुछ नहीं बोलूँगा, झूठ तो कतई नहीं बोलूँगा। और अगर आप कमल हसन के फैन हो तो ये ये वीडियो देख कर आपको शायद और बुरा लग सकता है, और हो सकता है मेरी बातें सुन के आपके कानों से खून निकलने लग जाए, क्योंकि मैं बहुत खतरनाक, आज तो मेरा दिमाग खटक सटक गया हूं मैं पूरा। अभी मैंने देखी indian 2 और इसको देखने के बाद मैं इसको एक लाइन में रिव्यू करूं तो भाई तीन घंटे तक लगातार रेप हुआ हमारा। सही में यार इस पिक्चर के अंदर ना इतनी बारह बजे ना इसने हमारी ऐसी इच्छा करी थी हाफ इंटरवल में मैं उठ के चला जाऊं। मेरा दोस्त पास में फ्री फायर खेलने लग गया बैठा बैठा बेटा कि भाई अब नहीं देखना। और मैं कुछ सीन बताऊं आपको तो कमल हसन पता नहीं क्यों यूं करते पिक्चर में टिचकू देते बार बार, और हर बार किसी को टिचकू देते तो अलग डोज लगता, कोई कुत्ता बन जाता तो कोई लंगड़ा हो जाता, कोई क्या हो जाता, मतलब कुछ भी पूरा इलॉजिकल, ना सिर ना पैर ना कुछ भी नहीं मूवी के अंदर। कब कमल हसन जाएंगे, किसी को भी मार के कैसे भी करके कुछ भी कर लेंगे। मूवी जब शुरू होती भाई इतना अच्छा लगता है कि भाई ऐसा लगता है प्लॉट बिल्ड हो रहा है, लेकिन जब कमल हसन आते हैं ना भाई ऐसा लगता है कि गोबर के ऊपर किसने बारिश कर दी हो, भाई कितना गंदा दिखता है गोबर, तब ऐसा लग रहा था हमें पल पल। उसके बाद जब कमल हसन किसी से भी फाइट लड़ेंगे तो उससे दस मिनट पहले एक तो भाषण देंगे, उसको सुन के मेरे को लग गया कि भाई बड़े मियाँ छोटे मियाँ तो और गणपत तो भगवान है, ये तो पता नहीं क्या ही है। तो भाई उनकी भी अलग ही रेंज है, तो वो ज़्यादा अच्छी है इनसे, वो देख लो आप। और हमारे जो कमल हसन साहब है उन वो दो टांग से ढंग से चल भी नहीं सकते हैं, इतने बूढ़े इसके अंदर बताए गए हैं, और पता नहीं इलॉजिकल सा सीन ऐसे मारते हैं, मतलब कुछ भी कुछ भी। तो भाई इस बार एस शंकर ने हमको पूरा का पूरा निराश किया है, क्योंकि हर बार उनकी मूवीज अच्छी आती है, यहाँ पर ये बहुत ज्यादा ही घटिया मूवी आ गई। जब भी कमल हसन कुछ बोलने का ट्राई करते हैं, कुछ बोलते हैं तो पहले ही तो उनकी आवाज पल्ले नहीं पड़ती, और जन कौन सी भाषा में बोलते हैं तो भाई जो समझ में आ रहा है वो भी नहीं आता है। खैर अच्छी बात है, सुनने को नहीं मिला, सुनने को मिलता तो पता नहीं क्या होता। अब भाई सबसे बड़ा ट्विस्ट, भाई पूरी मूवी का नहीं पूरी दुनिया का सबसे बड़ा ट्विस्ट है कि इसका तीसरा पार्ट भी आने वाला है जो बन के रेडी है। भाई इसको कल भी रिलीज करना तो भी आज नहीं देखने वाला मैं इसको, मतलब कल बिल्कुल भी नहीं देखूंगा इसको। और थ्री भाई नहीं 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 नहीं, बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है मेरे को, मैं बहुत बहुत बेकार पिक्चर है। देखो आपको देखनी हो तो देखो, आपको खुल छूटे, आपको भी मालूम पड़ना चाहिए कि जब इतनी खतरनाक पिक्चर लगती है तो हमारे साथ क्या होता है। आप खुल के देखो, मेरी तरफ से फुल है। और इस मूवी को माइनस पांच स्टार पांच में से। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।